Hello friends, welcome to Study Capsule. दोस्तों हमारी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 MCQs series की Part 6 है, ठीक है। इसके पहले हमारे Part 5 आ चुके हैं। जनरल अवेयरनेस के ऊपर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हुए हैं, जो कि आपके अभी अपकमिंग एग्जाम से SBI PO main, ठीक है, NIACL mains है आपकी, बैंक ऑफ बड़ौदा मणिपाल की जो PO मेंस है, देना बैंक की जो मणिपाल की PO मेंस है, ठीक है, तो इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज शुरू है। I think आपकी जो आने वाली एग्जाम्स है अभी जून में ही आपकी SBI PO main होगी, 4 जून को होगी, देना बैंक होगी आपकी 11 जून को होगी शायद, है ना। और अभी आपकी बैंक ऑफ बड़ौदा की मणिपाल की जो है तो 27 मई को होगी, तो सबसे पहले वो एग्जाम है, ठीक है। तो प्लीज़ एक भी पार्ट मिस मत कीजिए। अगर आप ये चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो का अपडेट मिले। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिए और दोस्तों के शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपने हमारा Facebook पेज अब तक Study Capsule लाइक ना किया हो, ठीक है, तो प्लीज़ उसे भी लाइक कीजिए दोस्तों। What is India's rank in the 2017 Human Development Index? ठीक है, what is India's rank in 2017 Human Development Index? और इसका आंसर है दोस्तों ए 131, ठीक है। इंडिया की जो रैंक है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में ये 131 है और ये आउट ऑफ 188 कंट्री, ठीक है, आउट ऑफ 188 कंट्री में से है, ठीक है। इंडिया की रैंक जो है 131। और इसके साथ बताता हूँ कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है ये कौन पब्लिश करता है, ये पब्लिश करता है दोस्तों यूएनडीपी, ठीक है। यूएनडीपी याद रखिए कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, तो ये पब्लिश करता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है। यूएनडीपी का फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। और ये जो लिस्ट है दोस्तों ये टॉप की है नॉर्वे ने, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में टॉप किस कंट्री ने किया है, ठीक है, तो उसका आंसर है नॉर्वे। फिर नॉर्वे के, नॉर्वे के बाद आता है ऑस्ट्रेलिया और फिर उसके बाद स्विट्जरलैंड, और वो लिस्ट चलती रहती है, ठीक है। तो हमारी इंडिया की रैंक है 131। नेक्स्ट देखते हैं, the central sector scheme Rashtriya Vayoshri Yojana will be launch from which state? The central sector scheme Rashtriya Vayoshri Yojana will be launch from which state? और इसका आंसर है दोस्तों ए, आंध्र प्रदेश, ठीक है। ये जो स्कीम है ये आंध्र प्रदेश ने लॉन्च की है, ठीक है। और इसके बारे में बताता हूँ कि जो सीनियर सिटीजन है बीपीएल कैटेगरी में, ठीक है, तो उनके लिए ये स्कीम क्या करती है, उनके लिविंग डिवाइसेस प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और ये जो स्कीम के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ है कि the ambitious Rashtriya Vayoshri Yojana scheme is the first of its kind in India which is fully funded by the central government, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, which bank has launched an instant digital loan against securities facility, ठीक है। Which bank has launched an instant digital loan against securities facility? और इसका आंसर है दोस्तों HDFC bank, ठीक है, सी, इसका आंसर है HDFC bank.
ये जो है इन्होंने कोलैबोरेशन, इनका एनएसडीएल के साथ कोलैबोरेशन है, ठीक है। और इसके बारे में ये जो लोन है, डिजिटल लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज़ जो है, लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज़, इसके बारे में इंपॉर्टेंट बातें ऐसी है कि ये लोन अवेलेबल हो, अवेलेबल होगा इन लेस देन थ्री मिनट्स में, ठीक है। और इसमें कस्टमर की क्रेडिट हिस्ट्री भी चेक नहीं की जाएगी और इंटरेस्ट रेट जो होगा वो टेन Point फाइव परसेंट होगा इस पर, ठीक है। इस लोन पे जो मिनिमम लोन मिलेगा वो वन लाख होगा और मैक्सिमम लोन जो होगा वो अप to ट्वेंटी लाख होगा। Next, how much loan amount has been approved by the World Bank for the National Hydrology Project of India, ठीक है। How much loan amount has been approved by the World Bank for the National Hydrology Project of India, और इसका आंसर है दोस्तों ए 175 मिलियन डॉलर। और ये जो लोन अप्रूव किया है ये किसके लिए किया कि to improve India's ability to forecast floods and reduce vulnerability to recurring floods and droughts. Next देखते हैं, who of the following took charge as new deputy chief minister of Uttar Pradesh, ठीक है। उत्तर प्रदेश का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर का चार्ज किनको मिला है दोस्तों, तो इसका आंसर है सी है, ठीक है, केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा, ठीक है। क्योंकि उत्तर प्रदेश के हमें चीफ मिनिस्टर कौन है सबको पता होगा, ठीक है। योगी आदित्यनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश के ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के चीफ मिनिस्टर बने, ठीक है। अभी वो क्या है वहाँ के योगी आदित्यनाथ ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के चीफ मिनिस्टर है, ठीक है। और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर कौन है उत्तर प्रदेश का, तो जरूर याद रखिए केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा। नेक्स्ट देखते हैं, Which Indian sport person has won silver at 2017 Eden World Women's Snooker Championship, ठीक है। और इसका आंसर है दोस्तों डी विद्या पिल्लई, ठीक है। विद्या पिल्लई उन्होंने सिल्वर जीता दोस्तों Eden World Women's Snooker Championship में। नेक्स्ट देखते हैं, the 2017 Special Olympics World Winter Games hosted by which country, ठीक है। जो 2017 के स्पेशल ओलंपिक विंटर गेम्स हुए थे वो किस कंट्री ने होस्ट किए थे, तो इसका आंसर है बी ऑस्ट्रिया, ठीक है, B Austria. Next, which state government has recently signed MOU with State Bank of India to provide subsidized loans to its employees, ठीक है। किस स्टेट गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट किया है, ठीक है, memorandum of understanding with State Bank of India के साथ to provide subsidized loans to its employees, ठीक है। और इसका आंसर है दोस्तों ए आसाम, ठीक है, आसाम स्टेट ने ये एग्रीमेंट किया है दोस्तों। और ये जो लोन जो प्रोवाइड करेगी वो दो चीज़ों के लिए होगा, एक हाउसिंग और एक एजुकेशनल लोन होगा उसमें, ठीक है। ये सब्सिडाइज इंटरेस्ट रेट्स पे बेस्ड है, उनके जो एम्प्लॉयज़ रहेंगे स्टेट गवर्नमेंट के उनके लिए होगा। और दो चीज़ें और ऐसी है कि हाउसिंग लोन जो है ये 3.5% के पे मिलेगा और एजुकेशनल लोन जो है वो 4% इंटरेस्ट के हिसाब से मिलेगा। मैक्सिमम लिमिट जो होगी हाउसिंग लोन की वो होगी 15 लाख और हाई एजुकेशन लोन की लिमिट जो होगी इसकी ये 10 लाख होगी। नेक्स्ट देखते हैं, What is the India's rank in the global energy architecture performance index? ठीक है, इंडिया की रैंक क्या है global energy architecture performance index में? तो इंडिया की रैंक है दोस्तों 87th, ठीक है, सी याद रखिए, इंडिया की जो रैंक है वो 87 है। इसमें जो टॉप किया है कंट्री ने, तो उस कंट्री का नाम है दोस्तों स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड ने टॉप किया है, फिर उसके बाद आता है नॉर्वे, फिर स्वीडन, डेनमार्क, फिर फ्रांस, ऐसे आता है, ठीक है। दी ई ए पी आई, ठीक है, दी ई ए पी आई यानी कि क्या है, energy architecture performance index is developed by the World Economic Forum in collaboration with Accenture, ठीक है। Next, which Indian actor will be honoured with the Kala Ratna award? ठीक है, which Indian actor, Indian actor will be honoured with the Kala Ratna award? और इसका आंसर है दोस्तों ए अनुपम खेर, ठीक है, अनुपम खेर जी को कला रत्न अवार्ड मिल रहा है। इसके साथ आपको दो चीज़ें और बताता हूँ, इनके बारे में जरूर याद रखिए। इनको जो अवार्ड है ये हमीद अंसारी जो हमारे वॉइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वो देने वाले। अनुपम खेर जी को 2004 में दोस्तों पद्मश्री मिला था, ठीक है, और 2004 में पद्मश्री मिला था और 2016 में, ठीक है, 2004 में उनको मिला था पद्मश्री और 2016 में उनको मिला था पद्म भूषण, ठीक है। तो ये दो चीज़ें भी जरूर याद रखिए। नेक्स्ट देखते हैं, the world sparrow day is observe on which date? The world sparrow day is observe on which date? और इसका आंसर है मार्च 20, ठीक है, वर्ल्ड स्पैरो डे 20 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। Next, which state government has launched a program to provide free Wi-Fi facilities in educational institutions? Which state government has launched a program to provide free Wi-Fi facilities in educational institutions? और इसका आंसर है दोस्तों ए बिहार, ठीक है, बिहार स्टेट गवर्नमेंट जो है इन्होंने ये न्यू इनिशिएटिव लॉन्च किया है, ये प्रोग्राम लॉन्च किया है उन्होंने कि वो जो उनकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उनको free वाईफाई फैसिलिटी प्रोवाइड करने वाले। और इन्होंने ये कब लॉन्च किया था? ये जो बिहार का स्थापना दिवस है, ठीक है, बिहार स्थापना दिवस कब है? 22 मार्च को, ठीक है, उस टाइम उन्होंने ये, उस ओकेजन पे उन्होंने ये फैसिलिटी लॉन्च की है, ठीक है। Next, Sri Lanka has recently launch new Peru P E R U, ठीक है, एक्चुअली ये P E R U to create awareness और reconciliation among children. What does PERU stand for? PERU ये एब्रीविएशन है, ठीक है, तो ये किसका एब्रीविएशन है दोस्तों? ये डी का, peace education and reconciliation unit. Important दोस्तों, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, which high level committee has been formed to examine working of Central Council of Indian Medicine and Central Council of Homeopathy, ठीक है, which high level committee, committee के बारे में, ठीक है, has been formed to examine working of Central Council of Indian Medicine, ठीक है, सीसीआईएम और सेंट्रल काउंसिल ऑफ होम्योपैथी, ठीक है, तो इनकी एग्जामिन के लिए कौन सी कमेटी एस्टेब्लिश की थी दोस्तों? तो इसका आंसर है अरविंद पनागरिया कमेटी, ठीक है, इंपॉर्टेंट कमेटी है दोस्तों अरविंद पनागरिया कमेटी। टू, ये किसके लिए? To examine working of, ठीक है, to examine working of Central Council of Indian Medicine and Central Council of Homeopathy, ठीक है, उनकी एग्जामिन के लिए एस्टेब्लिश की थी। और इसके साथ आपको बता दूं अरविंद पनागरिया जो है हमारे नीति आयोग के वाइस चेयरमैन भी है। Next, how much loan agreement has been signed between Asian Development Bank and Government of India to upgrade district roads in Madhya Pradesh? तो इस, ये जो लोन है दोस्तों ये 350 मिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट हुआ है, ठीक है, to upgrade district roads in the state of Madhya Pradesh. Next देखते हैं, Who has been appointed as the new chief justice of the Kerala High Court? ठीक है, केरला हाई कोर्ट के न्यू चीफ जस्टिस किसको अपॉइंट किया है दोस्तों? तो इसका आंसर है D Navniti Prasad Singh. Kerala high court के न्यू चीफ जस्टिस होंगे Navniti Prasad Singh. Next, which cricket team has won the 2017 Vijay Hazare trophy? ठीक है, किस क्रिकेट टीम ने 2017 की विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? तो इसका आंसर है दोस्तों D Tamil Nadu. Tamil Nadu cricket team जो है इन्होंने 2017 की विजय हजारे ट्रॉफी जीती है। इन्होंने बंगाल टीम को हराया, ठीक है। ये जो मैच हुई थी ये फिरोज शाह कोटला स्टेडियम दिल्ली में है, ठीक है, वहाँ पे ये मैच हुई थी। दिनेश कार्तिक को इस मैच का मैन ऑफ द मैच दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Who has won the 2017 ATP Indian Wells Masters title? Who has won the 2017 ATP Indian Wells Masters title? और इसका आंसर है दोस्तों सी रॉजर फेडरर, ठीक है। रॉजर फेडरर जो है इसको 2017 का ATP Indian Wells Masters titles मिला है दोस्तों। और रॉजर फेडरर ने ना स्टैन वावरिंका को हराया था इसमें, ठीक है। Roger Federer won this title by defeating Stan Wawrinka. Next, The 18th edition of Asia's largest convention on the business of media and entertainment FICCI Frames 2017 hosted by which country? ठीक है, The 18th edition of Asia's largest convention, Asia's largest convention on the business of media and entertainment FICCI Frames 2017 hosted by which country? और इसका आंसर है दोस्तों ए इंडिया, ठीक है। इसके साथ आप एक और छोटे दो चीज़ें है कि ये जो हुआ था ये महाराष्ट्र में मुंबई में हुआ था, ठीक है, 21 मार्च को हुआ और ये तीन दिन का था प्रोग्राम। और इसका जो थीम है इस ईयर का, इस ईयर का इसका थीम थे डिजिटल डिवाइड और डिविडेंड, ठीक है, डिजिटल डिवाइड और डिविडेंड, आप थ्री डी भी याद रख सकते हैं। Next, which Indian personality has been selected to newly formed United Nations Group on Antimicrobial Resistance? ठीक है, Which Indian personality has been selected to newly form United Nations group on antimicrobial resistance और इसका आंसर है दोस्तों सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है। सौम्या स्वामीनाथन जो है इनको नियुक्त किया गया है इसके लिए। इनके बारे में दो चीज़ें बताता हूँ कि ये जो है वो हमारी Indian Council of Medical Research की डायरेक्टर है, ठीक है। सौम्या स्वामीनाथन जो है वो हमारे Indian Council of Medical Research की डायरेक्टर है। Swaminathan is also secretary department of health research in India's ministry of health and family welfare. ये जो है स्वामीनाथन जो इसके साथ कि ये बहुत मल्टी अवार्ड विनिंग है। इनको पेडिट्रिशियंस, ये अच्छी पेडिट्रिशियंस है, क्लिनिकल साइंटिस्ट है और उनको और इनके ट्यूबरकुलोसिस के रिसर्च के बारे में ज़्यादा जाना जाता है, ठीक है। Next, which country hosted the 23rd Conference of Auditors General of Commonwealth Countries and British Overseas Territories? Which country hosted the 23rd Conference of Auditors General of Commonwealth Countries and British Overseas Territories? और इसका आंसर है दोस्तों ए इंडिया, ठीक है। ये इंडिया में ही होस्ट हुई थी। ये जो होस्ट हुई थी ये 21 to 23 मार्च के बीच में हुई, ठीक है। और ये न्यू दिल्ली में हुई थी। सेकंड थिंग ऐसी है कि इसमें 52 कॉमनवेल्थ कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था और इसके साथ 9 ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरीज ने भी पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। This is the first time the prestigious conference is held in India which is hosted by Controller and Auditor General. Next देखते हैं, which of the following districts will become India's first carbon neutral district, ठीक है। इंडिया में से कौन सा एक डिस्ट्रिक्ट है जो पहला, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है, ठीक है, होगा। तो इसका आंसर है दोस्तों ए मजोली, ठीक है। मजोली डिस्ट्रिक्ट जो है वो, ये मजोली डिस्ट्रिक्ट जो है दोस्तों ये आता है आसाम में, ठीक है, ये आसाम में आता है। और इसके साथ आपको बताता हूँ कि आसाम के चीफ मिनिस्टर कौन है, आसाम के चीफ मिनिस्टर है सर्बानंदा सोनोवाल, ठीक है। और उन्होंने रिसेंटली ये लॉन्च किया है initiative to develop Majuli as India's first carbon neutral district and as a biodiversity heritage. Next देखते हैं, what is the theme of 2017 World Tuberculosis Day, ठीक है। वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे की थीम क्या थी इस साल की, तो इसका आंसर है दोस्तों B, unite to end TB. Twenty fourth March को ये ट्यूबरकुलोसिस डे ऑब्जर्व किया जाता है। ट्यूबरकुलोसिस जो है दोस्तों ये एक बैक्टीरिया की वजह से होता है, ये जो डिसीज है एक बैक्टीरिया की वजह से होता है। बैक्टीरिया का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। कभी-कभी एसएससी के एग्जाम्स में आपको पूछा जाता है कि डिसीज ऑफ बैक्टीरिया जो है ट्यूबरकुलोसिस का उसका नाम क्या है, ठीक है, तो उसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। और ट्यूबरकुलोसिस की वजह से, टीबी की वजह से सबसे ज़्यादा बॉडी पार्ट जो होता है वो लंग्स अफेक्ट होते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा अफेक्ट होने वाला बॉडी, बॉडी पार्ट कौन सा है तो है वो लंग्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, who has been appointed as the new whole time member of the Securities and Exchange Board of India, और इसका आंसर है दोस्तों माधबी पुरी बुच, ठीक है, इसका आंसर है डी। ये अपॉइंटमेंट 3 साल के लिए होगी दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, what is the India's rank in the 2017 World Happiness Index, ठीक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में 2017 की इंडिया की रैंक क्या है, तो इसका आंसर है बी 122, ठीक है, 122 इंडिया की रैंक होगी। इसके साथ आपको बता देता हूँ कि ये जो इंडिया की रैंक है 122, ये आउट ऑफ 155 कंट्री में से है, ठीक है, आउट ऑफ 155 कंट्रीज, ठीक है। और ये जो टॉप किया है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें टॉप किया है नॉर्वे ने, ठीक है, नॉर्वे ने टॉप किया है। उसके बाद आता है डेनमार्क, फिर आइसलैंड, फिर स्विट्जरलैंड, फिर फिनलैंड, ठीक है। और ये जो रैंकिंग रहती है दोस्तों वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स की, ये रैंकिंग जो होती है वो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट पर पर्सन पे बेस्ड होती है, ठीक है। The rankings are based on gross domestic product पर पर्सन, और उसके साथ healthy life expectancy with four factors from global surveys रहते हैं, उससे बेस्ड रहती है। हमारी वीडियो खत्म हो चुकी है दोस्तों। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ यहाँ पे जो हमारा लोगो आता है Study Capsule का, उसके ऊपर क्लिक करके आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ जरूर लाइक कीजिए और दोस्तों क्या शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी से जल्दी अपलोड होगा। I hope this video is helpful for your upcoming exams. All the best for your upcoming exams. Have a good day.